नमस्कार और Money9 के इस खास शो में हमारे सभी दर्शकों का बहुत बहुत स्वागत है। बात करने वाले हैं आज हम इस शो में मार्केट्स की, यानी शेयर बाजार की, और शेयर बाजार को लेके जो पिछले कुछ वक्त में हलचल पैदा हुई है उसने अच्छे अच्छे इन्वेस्टर्स की, बड़े बड़े दिग्गजों की भी नींद हराम कर दी है। मार्केट में ऐसी गिरावट आई है कि अच्छे अच्छे लोगों के पोर्टफोलियो लाल निशान में चले गए, लॉस हुए उनको तगड़े। तो अब मार्केट में क्या करें, ये सबके दिमाग में एक सवाल पैदा है। इस पे अब एक रिपोर्ट आई है, बड़ी रिपोर्ट आई है। एक ग्लोबल ब्रोकरेज हाउस ने मार्केट्स को लेके, इंडियन मार्केट्स को लेके एक बड़ी रिपोर्ट दी है। उस रिपोर्ट में क्या कहा गया है, इन्वेस्टर्स को लिए उसमें क्या सलाह है, इस सब की आज हम चर्चा इस रिपोर्ट में अपनी करने वाले हैं। हमारे साथ मौजूद है हमारे वरिष्ठ सहयोगी संदीप ग्रोवर, जो हमें बताएंगे कि रिपोर्ट क्या है और उसमें अब इन्वेस्टर्स के लिए क्या सलाह दी गई, किन स्टॉक्स की बात की गई है, कहाँ खरीद सकते हैं या कहाँ बेच सकते हैं, किन्हें अवॉइड करना है, ये सारी चीज़ें इसमें तफसील से बताई गई हैं। तो मामला है, Bernstein की एक रिपोर्ट आई है, ग्लोबल ब्रोकरेज हाउस है। सर, Bernstein की ग्लोबल जो ब्रोकरेज हाउस है उसकी रिपोर्ट में आखिर क्या बड़ी बात कही गई है?
उसमें उसी बात का जवाब दिया गया जो कि हर कोई जानना चाहता है, जिस जो कि हर किसी के मन में सवाल तैर रहा है, उसका बाखूबी इसमें जवाब देने की कोशिश की गई।
जी।
और जब ये आप रिपोर्ट सुन लेंगे, पूरी जान लेंगे, तो शायद आपके मन में भी जो सवाल चल रहे हैं वो काफ़ी हद तक एड्रेस होते हुए दिखेंगे, आपको क्लैरिटी आती हुई दिखेगी और आपको करना क्या है, एक्शनेबल पॉइंट्स क्या हैं वो भी आपको समझ आते हुए नजर आएंगे।
बिल्कुल।
देखिए, वो कह रहे हैं कि थोड़ा साहसी बनिए, बाजार में जो गिरावट हो रही है थोड़ा सा आप इसमें खरीदारी के मोड में आइए और हर गिरावट पर बाय the dips कह रहे हैं वो, उसमें आप खरीदारी करके चले और कह रहे हैं शुरुआत कीजिए दिग्गजों के साथ।
जी। जी। जी।
जो large-cap stocks हैं जिन्हें हम दिग्गज कहते हैं उनके साथ आप शुरुआत कीजिए। उसमें भी आप सिलेक्टिव रहिए, जो quality स्टॉक्स हैं जो कि डिफेंसिव हैं उनमें आप खरीदारी के साथ चलिए, क्योंकि एफ आई एस बहुत जल्द भारत में वापस लौट आएंगे बड़े पैमाने पर या बड़ी खरीद उनकी आती शुरू होगी, उसकी थोड़ी सी गुंजाइश उनको कम नज़र आती है। तो इसलिए वो कह रहे हैं कि आप खरीदारी शुरू कर दीजिए, भले धीरे धीरे सिलेक्टिव रहकर।
तो ये जो आप defensive stocks की बात करें, defensive stocks का मतलब क्या? आम लोगों के लिए अगर समझना चाहें तो डिफेंसिव, defensive stocks में मतलब कौन से स्टॉक्स इनमें आते हैं, कौन सी कंपनी आती है इनमें?
उन्होंने दो पैमाने सेट किए हैं दिग्गजों में भी, एक तो quality नेम्स यानी कि दिग्गज, quality का मतलब होता है अपने सेक्टर के दिग्गज पकड़ लीजिए।
जी। मतलब R I L, H U L, I T C, Tata Motors हो गया, इस टाइप के स्टॉक।
इन दिग्गजों में अगर आप साथ में एफ एम सी जी लगा देंगे, उसमें आप I T लगा देंगे, फार्मा लगा देंगे, तो आपका वो डिफेंसिव बन जाएंगे।
जी। जी। defensive stocks हो गए।
तो इसलिए quality नाम के साथ रहिए, दिग्गजों में रहिए और defensive stocks के साथ रहिए।
जी। ठीक है। जी।
तो मेरे को लग रहा है कि आप पूछना चाह रहे हैं कि कौन से स्टॉक्स हैं आखिर, फिर उनकी लिस्ट में देखिए उन्होंने साफ-साफ लिखा है कि आप Bharti Airtel को खरीदिए, जैसे आप कह भी रहे थे, भले ही ये दिग्गज नहीं है टेलीकॉम सेक्टर में, लेकिन दूसरी भी सबसे बड़ी कंपनी है, तो उस लिहाज से टेलीकॉम प्ले, हाँ टेलीकॉम, टेलीकॉम प्ले में लिहाज से देखा जाए तो कोई भी Bharti Airtel में खरीदारी करने की राय देता ही है अगर आपको टेलीकॉम में रहना ही है।
बिल्कुल, बिल्कुल। जी। बिल्कुल। लिस्टेड सेगमेंट में तो सबसे बड़ी कंपनी है ही। जी।
दूसरा, मारुति सुजुकी अपने सेगमेंट में लीडर है, Reliance Industries का नाम इसमें सामने आ रहा है, तो रिलायंस आ गया तो उसमें जियो भी आ गया, तो टेलीकॉम वाला जो दिग्गज पार्ट है वो भी कवर हो गया इसमें। रिटेल में Avenue Supermart, जिसे आप Dmart के नाम से भी जानते हैं, इसमें भी खरीदारी करने की राय दी है। जो रिसेंट नंबर्स आए तो उसके बाद करेक्शन काफ़ी ज़्यादा हुआ है, तो ये एक अट्रैक्टिव प्ले है। बैंकिंग में दो नाम बताए गए हैं और दोनों नाम निजी बैंकों के हैं, एक Axis Bank और दूसरा IndusInd Bank, इनमें आप खरीदारी कीजिए। इसके अलावा जो कंस्ट्रक्शन और इंजीनियरिंग प्ले है एल एन टी, इससे बड़े दिग्गज कंपनी कौन हो सकती है, इसको आप अपनी लिस्ट में शामिल कीजिए। आईटी में आप TCS को चुनिए और पावर क्षेत्र की जो दिग्गज कंपनी है एनटीपीसी, एक पीएसयू नाम भी है, इसको भी आप अपनी खरीदारी की लिस्ट में शामिल कीजिए। और उसके साथ साथ पावर जनरेशन के साथ साथ ट्रांसमिशन पे भी फोकस है, पावर ग्रिड जो कि सबसे बड़ी ट्रांसमिशन कंपनी है India की, इसको भी वो कह रहे हैं कि आप खरीदारी की लिस्ट में शामिल कीजिए। हर डिप पे, हर गिरावट पे आप बाय कीजिए, दिग्गजों में रहिए, अभी स्मॉल कैप Midcap से दूर रहें।
बिल्कुल, तो ये बात है कि आपको ब्लू चिप स्टॉक्स में रहना है। ये मौका जो भारतीय बाजार में इस वक्त के जो हालात हैं उसमें ऐसे defensive stocks पे आप पैसा लगा सकते हैं और जो बड़े large-cap वाले स्टॉक्स हैं उनमें जो सिलेक्टेड जो नाम बताए हैं वहां आप शुरुआत कर सकते हैं, वहां पे आप इस वक्त खरीदारी का मौका एक तलाश सकते हैं। ये है जो Midcap और Smallcap जो सेगमेंट है जहां पे लोगों की बहुत दिलचस्पी रहती है, आखिर उससे अवॉइड, उसको अवॉइड करने के लिए क्यों बोला है इस रिपोर्ट में?
देखिए, उसके रीज़न है और रीज़न उन्होंने काफ़ी वाजिब बताया, उसमें दो तीन रीज़न है जो कि उनकी ओर से बताए गए हैं। पहला है valuations, जो कि उनको लग रहा है कि स्ट्रेच्ड हैं, महंगे हैं अभी भी, और उसके उनको उन्होंने इसके साथ में फिर रीजंस भी दिए हैं, उसको एक्सप्लेन भी किया है अपनी रिपोर्ट में।
जी।
पीकिंग अर्निंग्स एक वर्ड उन्होंने यूज़ किया है, यानी कि जो अर्निंग्स हैं, जो मुनाफे आ रहे हैं इनके, जो नतीजे पेश कर रही हैं ये कंपनियां, वो पीक आउट हो चुके हैं। पीक आउट होने का मतलब है कि अब यहाँ से गिरावट का ट्रेंड होगा, डाउनफॉल का ट्रेंड होगा। तो अगर किसी कंपनी का मान लीजिए 100 करोड़ रुपए मुनाफा आता था, वो 80 करोड़, 50 करोड़ घटकर 60 करोड़ आता है, तो आपका 100 करोड़ का एक पीक बन चुका है। जो हाईएस्ट मुनाफा जो आप दर्ज कर सकते हैं वो कंपनियाँ कर चुकी हैं, जो कि बाजार में ऑलरेडी भाव में डिस्काउंटेड है। अब यहाँ से अगर मुनाफे का नंबर यानी कि नतीजों में कमी देखने को मिलेगी, गिरावट देखने को मिलेगी, तो उसका शेयर प्राइस पे इंपैक्ट देखने को मिलेगा। अगर बड़ी गिरावट नहीं होगी तो जाहिर सी बात है स्टॉक कहीं ना कहीं कंसोलिडेट करते हुए दिखेंगे, इन्हीं लेवल्स पे एक दायरे में घूमते हुए नजर आएंगे। तो आपको यहाँ पे पैसा लगाकर रिटर्न नहीं मिलेंगे, आपको कमाई नहीं होगी, तो इसलिए बेटर है कि आप इन शेयरों से दूर रहें। ऐसे स्टॉक्स में रहिए ना जहाँ पे पैसा बनने की गुंजाइश है, वही इस रिपोर्ट में कहा गया है। तो पहली बात होगी वैल्यूएशन महंगे हैं, दूसरी बात होगी पीकिंग, पीकिंग अर्निंग्स, जो कि आपकी जो नतीजे हैं उनमें यहाँ से बहुत बड़ा ऊपर की ओर सुधार आएगा, वो बात उनको नज़र नहीं आ रही। और तीसरा है रिकॉर्ड इन्वेस्टर पार्टिसिपेशन, यानी कि जो दिग्गज तो हैं ही हैं, जो छोटे निवेशक हैं, रिटेल का जिस तरह से पार्टिसिपेशन बढ़ा है बाजार में, वो इन स्टॉक्स में बहुत बड़ी मात्रा में घुसा हुआ। वैसे भी प्राइस सेंसिटिव होते हैं रिटेल इन्वेस्टर, जो छोटे स्टॉक्स होते हैं टिकट साइज के लिहाज से उन पर ज़्यादा वो फोकस करते हैं। और Midcap Smallcap में वैसे भी उनको ज़्यादा उम्मीद रहती है कि हमारा पैसा जल्दी बढ़े, ज़्यादा डबल हो, ट्रिपल हो, ऐसे वो उम्मीद लेके बाजार में घुसते हैं। इसलिए दिग्गजों में ज़्यादातर वो पैसा नहीं लगाते हैं, कम लगाते हैं और Midcap Smallcap में उनका इंटरेस्ट ज़्यादा होता है। तो ऑलरेडी अगर आप देखें तो क्राउडिंग आउट जो इफेक्ट है वो भी कहीं ना कहीं प्ले आउट हो रहा है। बहुत सारे निवेशक घुसे हुए हैं, अगर उनका पैसा नहीं बन रहा है, अगर कोई पैनिक की स्थिति बनती है, अगर उनकी ओर से कोई सेल ऑफ आता है तो फिर आपका पैसा लगाया हुआ फिर वो नेगेटिव साइड पर भी जा सकता है, आपको रिटर्न्स घाटे की तरफ भी जाते हुए नजर आ सकते हैं। तो इसलिए आगाह किया गया है कि फिलहाल छोटे मझोले शेयरों में रहने की जरूरत नहीं है, उनसे आप दूर रहिए। तीन बड़े रीजंस हैं जो कि उनकी ओर से बताए गए हैं।
बिल्कुल, तो ये Bernstein की एक बड़ी रिपोर्ट आई है जिसमें उन्होंने कहा है कि आप भारत के बाजार में गिरावट के वक्त खरीदारी तो कर सकते हैं, लेकिन वो खरीदारी आपकी इस वक्त large-cap stocks में होनी चाहिए और मिड और smallcapstocks में आप जो तीन वजहें संदीप जी बता रहे थे उनके हिसाब से आप उनसे दूर आपको रहना चाहिए और बड़े स्टॉक्स में खरीदारी करें, क्योंकि मार्केट में हाल के वक्त में बड़ी गिरावट आई है, एफ I I market को छोड़ के बाहर जा रहे हैं, तो इस वक्त भी कहाँ खरीदारी के मौके हो सकते हैं, ये Bernstein ने अपनी रिपोर्ट में बताया है और एक बड़ी भविष्यवाणी की है। आपको ये रिपोर्ट कैसी लगी जरूर बताएं। देखते रहें Money9 और अपने कमेंट्स और अपने उत्साहवर्धन हम लोगों को करते रहें। धन्यवाद।